राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को नमस्कार करती हूँ। आज मैं आपको अमावस्या की एक पौराणिक कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर आप अमावस्या का व्रत करते हैं तो साथ में आपको बड़ के पेड़ की पूजा करनी चाहिए। साथ ही आपको अंगीरे के ऊपर बर्फी और घी का भोग लगाना चाहिए और घी का अखंड दीपक जलाना चाहिए। कहते हैं कि इससे भोग लगाने से पितरों को तृप्ति मिलती है और पितरों का आशीर्वाद मिलता है। जिस घर पर पितृदोष नहीं होता उस घर के लोगों के सभी कार्य सिद्ध हो जाते हैं। समय पर बच्चे होते हैं, उनकी अच्छी नौकरियां लगती हैं और समय पर ही उनके शादी विवाह हो जाते हैं। इसलिए अगर घर में पितृदोष है तो अमावस्या के दिन पितरों के निमित्त अंगीरे पर घी, खीर और बर्फी का भोग लगाना चाहिए। घी का अखंड दीपक जलाना चाहिए। बड़ के पेड़ की पूजा करनी चाहिए। एक ब्राह्मण जोड़ा जोड़ी को भोजन खिलाना चाहिए। अगर ऐसा न हो सके तो ब्राह्मण के घर में सीधा जरूर भिजवाना चाहिए। आइए आज हम अमावस्या की एक पौराणिक कहानी सुनते हैं। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में दो देवरानी जेठानी रहती थी। जेठानी बहुत अमीर थी तो देवरानी बड़ी ही गरीब थी। देवरानी अपनी जेठानी के घर झाड़ू पोछा बर्तन कपड़े काटती थी। बदले में जेठानी उसे ठंडा बासी भोजन और पुराने कपड़े देती थी। उसी से देवरानी अपने दो बच्चों व बीमार पति को खिलाती थी। उसी से उसका घर खर्च चलता था। इस तरह समय बीत रहा था। तब एक दिन की बात है, जेठानी ने अमावस्या को खीर पूड़ी सब्जी हलवा अपनी देवरानी को बनाने के लिए कहा और कहा कि आज अमावस्या है, तुम आज खीर पूड़ी सब्जी हलवा बना देना। देवरानी ने बहुत स्वादिष्ट भोजन बनाया। थोड़ी देर के बाद जेठानी के मायके वाले आ गए। सभी ने भोजन किया। तब देवरानी का भी मन हुआ कि मैं भी अमावस्या को हलवा पूड़ी खीर बनाऊं और पितरों के निमित्त भोग लगाऊं। सुबह से देवरानी भूखी प्यासी थी। जब दोपहर में वह घर जाने लगी तो जेठानी ने उसे रात्रि की ठंडी बासी रोटी और दाल चावल दिए। तो देवरानी ने जेठानी से कहा कि भाभी जी, आज मैं भी हलवा पूड़ी बनाकर पितरों के निमित्त भोग लगाना चाहती हूँ। आप मुझे थोड़ा सा आटा, तेल, घी और गुड़ दे दीजिए। लेकिन जेठानी ने गुस्से में कहा कि अरे लेना है तो ठंडा बासी भोजन ले जा, तेरे लिए मेरे पास देने को आटा, तेल, घी और गुड़ नहीं है। तो बेचारी देवरानी खाली हाथ ही घर आ गई। घर आई तो उसने देखा कि उसके दोनों बच्चे और पति भूख से तड़प रहे थे। तब उसके पति और बच्चों ने उससे भोजन मांगा तो उसने कहा कि आज भाभी जी ने भोजन नहीं दिया।
उसने सबको पानी पिला दिया। उसके बाद उसने खुद के घर में देखा तो उसे एक डिब्बे में गुड़ मिला। उसने अंगीरा जलाया और अंगीरे पर गुड़ का भोग लगाया और जल से जलांजलि दे दी और फिर उसने गुड़ का पानी अपने बच्चों और पति को पिला दिया तो उससे उनकी भूख शांत हो गई। दोपहर के बाद देवलोक से पितर पृथ्वी पर आए। सबसे पहले वे अपने बड़े पुत्र के घर गए। वहां बड़ी बहू अपने मायके वालों को खिलाने पिलाने में व्यस्त हो रही थी। तब पितरों ने देखा कि बड़ी बहू ने पितरों के निमित्त अंगीरे पर भोग भी नहीं लगाया था। पितर वहां से भूखे ही छोटे पुत्र के घर पहुंचे। पितरों ने देखा कि उनका छोटा पुत्र बीमार पड़ा था और उनके दोनों पोते भूख से तड़प रहे थे। छोटी बहू ने अंगीरे पर गुड़ का भोग लगाया था तो पितर गुड़ के प्रसाद को चख कर जल पीकर तृप्त हो गए और छोटे पुत्र को ढेरों आशीर्वाद देकर वापस अपने लोक को चले गए। जाते जाते उनके घर को ठोकर मार गए, जिससे उनका घर अनधन के भंडार से भर गया। सुबह जब छोटी बहू सोकर उठी तो उसने देखा कि उसका घर अनधन के भंडार से भरा पड़ा था। घर में जगह जगह अन्न और धन की ढेरियां पड़ी थी। उनका घर सुंदर मकान में बदल चुका था। धन बटोरते बटोरते देवरानी को सुबह से दोपहर हो गई तो वह जिठानी के घर झाड़ू पोछा बर्तन रोटी बनाने के लिए नहीं गई। उधर जेठानी ने अपने बच्चों को चाची को काम पर बुलाने के लिए भेजा। जब बच्चे चाची को बुलाने आए तो उन्होंने देखा कि चाची तो पूरी सोने में मंडी हुई थी, कीमती साड़ी पहने हुए थी, घर में अन्न धन के भंडार भरे पड़े थे। ऐसा देखते ही बच्चे उसी पल भागकर अपनी माँ के पास गए और कहा कि माँ, चाची तो हमसे भी ज्यादा अमीर हो गई है, उनका घर तो सुंदर महल में बदल गया है, घर में अन्न धन के भंडार भरे पड़े हैं। जिठानी ने बच्चों की आधी बात सुनी और आधी नहीं सुनी। वह उसी समय बिना चप्पलों के ही भागी भागी देवरानी के घर पहुंच गई और पूछने लगी कि अरे बहुरानी, एक ही रात में तेरा घर अन्न धन के भंडार से कैसे भर गया? क्या तू रोज रोज कहीं मेरा ही थोड़ा थोड़ा धन चुरा कर तो नहीं ले जाती थी? तब देवरानी ने जेठानी को पूरी सच्चाई बताई कि भाभी जी, कल अमावस्या का दिन था, मैंने व्रत रखा था और पितरों के निमित्त गुड़ का अंगीरे पर भोग लगाया था और जल से जलांजलि दी थी। यह पितरों का ही आशीर्वाद का फल है कि आज हमारा घर अन्न धन के भंडार से भरा पड़ा है।
साथ ही आपके देवर भी स्वस्थ हो गए हैं। ऐसा सुनते ही जिठानी गुस्से से दनदनाती वापस अपने घर आ गई और अपने पति से कहने लगी कि अरे, हर बार अमावस्या पर हलवा पूड़ी खीर मैं बनाती हूँ और पितर आपके छोटे भाई पर टूटे हैं। तब उसके पति ने अपनी पत्नी से कहा कि अरे भगवान, तू भोजन जरूर बनाती है, लेकिन तू पितरों के निमित्त अंगीरे पर भोग नहीं लगाती। तू पूरा खाना अपने मायके वालों को ही बना करके खिला देती है, इसीलिए पितर हमसे नाराज हुए हैं। अगर तू भी छोटी बहू की तरह अमावस्या का व्रत करती, अंगीरे पर भोग लगाती तो पितर हमसे भी जरूर प्रसन्न होते। फिर जब दोबारा अमावस्या का दिन आया तो देवरानी ने बर्फी पूड़ी सब्जी हलवाई से बनवाई और जेठ जिठानी और बच्चों को भोजन की बुलाने गई और साथ ही पांच पंडितों को सपत्नी भोजन खाने के लिए बुलाया। तब अमावस्या वाले दिन सबसे पहले दोनों भाइयों ने पितरों के निमित्त अंगीरे पर बर्फी का भोग लगाया और फिर जल से जलांजलि दी। फिर गाय, कौवे, कुत्ते को पूड़ी और बर्फी खिलाई। उसके बाद पांच पंडितों को सपत्नीक भोजन खिलाया और खूब दान दक्षिणा दी। उसके बाद देवरानी और देवर ने अपने जेठ जेठानी और उनके बच्चों को चांदी के थाल में भोजन परोसा। जब पितरों ने यह देखा तो उन्हें बहुत खुशी हुई। तब पितरों ने अपने दोनों बेटा बहुओं और पोते पोतियों को शुभ आशीर्वाद दिया, जिससे वे सभी सुखी हो गए और इस जीवन के समस्त सुखों को भोग कमाने के बाद वैकुंठ को प्राप्त हुए। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस तरह आज हमने अमावस्या की एक पुरानी कहानी सुनी। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानियों के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।